नमस्कार दोस्तों, काशी के प्रिंस गुप्ता ने गरीबी की वजह से कभी फूल माला बेचा तो कभी 25-30 रुपए के कमीशन पर शर्ट बेची। आज उनकी खुद की बेकरी शॉप है और 25 लाख से ज़्यादा का टर्नओवर है। आज हम आपको उन्हीं के बारे में बताने जा रहे हैं। पिता B N Gupta supply inspector थे। दो भाइयों और दो बहनों में वो तीसरे नंबर पर थे। 11 साल की उम्र में पिता की मौत हो गई, जिसके बाद मां पर जिम्मेदारियों का बोझ अचानक बढ़ गया। बचपन का एक किस्सा याद करते हुए प्रिंस बताते हैं कि 16 साल की उम्र में चप्पल टूटने पर मां से पैसे मांगे तो उन्होंने कहा कि सिलकर पहन लो। इसके बाद से ही वह घर का काम करने लग गए। मंदिर के बाहर 20 दिन चिल्ला चिल्ला कर फूलमाला बेची। उन्नीस सौ अट्ठानवे के आसपास कमीशन पर शर्ट बेची और कुछ महीने बाद पंद्रह सौ रुपये में साइबर कैफ़े में नौकरी कर ली। 2003 में अचानक ख्याल आया कि कुछ ऐसा किया जाए जो मोहल्ले और इलाकों के लिए यूनिक हो। पाँच रुपये पीस पिज़्ज़ा बनाना शुरू किया और केक बनाने लगे। 2005 में घर के नीचे ही बेकरी शॉप खोल ली। 2008 में उनकी शादी हो गई। बता दें कि प्रिंस हर साल बाबा काल भैरव के बर्थडे पर पाँच सौ इक्यावन किलो का केक खुद बहत्तर घंटों में बनाकर अर्पित करते हैं। इसकी कीमत करीबन ढाई लाख रुपए होती है। प्रिंस ने बताया कि इस केक को बनाने में उनकी पत्नी अनीता उनकी मदद करती है। यह कहानी काफ़ी प्रेरक है, लेकिन यह कहानी नहीं, असल ज़िंदगी है। अगर आप भी इससे कुछ प्रेरणा ले सकते हो तो ज़रूर लें। अपनी राय अवश्य दें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।